आइए डिफरेंस देखते हैं इन दो confusing words में, empty और vacant. अब अधिकतर इनका मतलब होता है खाली, तो जब कोई चीज़ खाली है तो हम उसके लिए empty या vacant यूज़ करते हैं, लेकिन इन दोनों में एक बहुत ही बारीक सा अंतर भी है। तो आप हर जगह जहाँ vacant यूज़ करना है वहाँ empty नहीं यूज़ कर सकते, और जहाँ empty यूज़ करना है वहाँ vacant नहीं यूज़ कर सकते। तो आइए देखते हैं इनका सही इस्तेमाल क्या है। पहले जानते हैं इनका मीनिंग कहाँ कैसे डिफरेंट है, और फिर इनके इस्तेमाल को देखेंगे कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस के साथ। चलिए, तो empty आप यूज़ करेंगे तब जब कोई चीज़ खाली हो, मतलब किसी चीज़ के अंदर कुछ हो ना, समथिंग दैट कंटेन्स नथिंग। तो ये आएगा कंटेन्स नथिंग के सेंस में कि कोई चीज़ खाली है, उसके अंदर कुछ चीज़ नहीं है। आप एक कमरे को सोचिए जो खाली है, कुछ फर्नीचर नहीं है, कोई कुर्सी मेज नहीं है, बिल्कुल खाली कमरा जहां आवाज़ गूंजती है, वैसा कमरा। तो उस खाली के लिए इस्तेमाल किया जाता है empty. ग्लास खाली है, कोई बॉक्स खाली है, तो उन चीज़ों के लिए जो वैसी खाली चीज़ें हैं उसके लिए आप इस्तेमाल करेंगे empty. Vacant हम अधिकतर इस्तेमाल करते हैं उन चीज़ों के लिए जो अभी ऑक्यूपाइड नहीं है, अनऑक्यूपाइड। अनऑक्यूपाइड इसका मतलब यह है कि कोई चीज़ अभी ऑक्यूपाइड नहीं है, उसको कोई इस्तेमाल नहीं कर रहा है। अभी एक कमरा समझिए जहाँ फर्नीचर भी है, आ, सामान भी रखा है, टीवी वीवी सब लगा हुआ है, लेकिन वहाँ कोई रह नहीं रहा है। तो वैसा खाली जो अभी ऑक्यूपाइड नहीं है, मान लीजिए आपके घर में कोई कमरा है जो आप किराए पे देना चाह रहे हैं, तो आप कहेंगे वो vacant है, वो empty नहीं है, वहाँ चीज़ें हो सकती हैं लेकिन वो ऑक्यूपाइड नहीं है, अनऑक्यूपाइड है, इसलिए वो vacant है। ऐसे ही हम पोजीशंस के लिए यूज़ करते हैं, जो सीटें निकलती हैं कि भाई पांच सीटें खाली हैं मैनेजर की पोस्ट के लिए, तो वहाँ पे भी आप vacant का इस्तेमाल करेंगे, empty का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि कोई चीज़ नहीं है, ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ जो खाली है। पांच सीटें खाली हैं, पांच सीटें भरनी हैं, तो वो सीटें अनऑक्यूपाइड हैं अभी, वो पोजीशंस अभी अनऑक्यूपाइड हैं, उनको हमें भरना है, उनको ऑक्यूपाई करना है। तो आइए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, चीज़ें आसान हो जाएंगी। Your glass is empty, सीधी सी बात है, कोई खाली ग्लास आपने देखा किसी का? Your glass is empty, उस ग्लास में कुछ है नहीं। मतलब अब उसको इतना साइंटिफिकली मत जाइएगा कि ऐसे कैसे हो सकता है ग्लास में कुछ नहीं। भाई ग्लास में पानी होगा या कुछ भी जो वो पी रहे होंगे वो खाली हो चुका है, जो भी उन्होंने पी लिया है तो वो खाली है। तो अधिकतर आप ये कह सकते हैं, मान लीजिए कि आप देख रहे हैं किसी का पानी का ग्लास है खाली हो चुका है, उससे आप पूछ सकते हैं भाई तुम्हारा ग्लास खाली है और पानी चाहिए, तो उसमें आप योर ग्लास इज vacant नहीं बोलेंगे, योर ग्लास इज empty बोलेंगे। तो empty इस केस में इस, ऐसे इस्तेमाल होगा।
There is an echo in this room because it's empty. भाई इस कमरे में आवाज़ गूंज रही है क्योंकि ये खाली है। तो उस ऐसा खाली कैसा है कि यहाँ पे कोई सामान नहीं है, आपने देखा होगा खाली कमरे में आवाज़ें गूंजती हैं। तो there is an echo in this room because it's empty, it is empty, खाली कमरा है, सामान वामान कुछ है नहीं, आवाज़ गूंज रही है। The position of manager is vacant. तो मैनेजर की पोस्ट जो है, पोजीशन जो है वो खाली है। यहाँ vacant is empty नहीं बोलेंगे, is vacant बोलेंगे क्योंकि ये अनऑक्यूपाइड है, इसको हमें भरना है, ये एक वैकेंसी है। आप, आपने देखा होगा एक वैकेंसी निकली है, तो this is vacant right now, it needs to be occupied, जो पोजीशन है मैनेजर की। The parking spot is vacant, you can park here. तो कहीं पार्किंग लॉट है, वहाँ पे एक स्पॉट है, वो खाली है, ऑक्यूपाइड नहीं है अभी, एक एरिया है जहाँ पे कुछ है नहीं अभी, गाड़ी वाड़ी खड़ी, भाई आप अपनी गाड़ी यहाँ लगा सकते हैं। द पार्किंग लॉट या this parking lot is vacant, you can park here. तो यहाँ पे भी आप vacant बोलेंगे। This room is vacant, हमने यहाँ देखा था यहाँ रूम empty था, there is an echo in this room because it's empty, तो वहाँ रूम खाली था, सामान नहीं था। यहाँ हम कह रहे हैं this room is vacant, you can stay here. अब ये रूम चीजों से खाली नहीं है, चीजें हैं वहाँ, वहाँ कोई रह नहीं रहा है, तुम यहाँ रह सकते हो। This room is vacant, you can stay here, you can live here. तो empty और vacant का सही इस्तेमाल करने के लिए आपको ये चीज सबसे पहले समझनी है कि empty हम अधिकतर यूज करते हैं किसी कंटेनर के लिए, किसी बॉक्स के लिए, किसी ऐसी चीज के लिए जिसमें अब सामान नहीं है, रूम है, खाली है, चीजें नहीं है। लोगों का दिमाग खाली कहते हैं, भाई तुम्हारा दिमाग खाली है। तो पॉइंट ये है कि व्हेन समथिंग कंटेन्स नथिंग, वहाँ तो आप empty बोलेंगे। Vacant आप बोलेंगे जब कोई चीज अनऑक्यूपाइड है and it is available for occupancy, मतलब वहाँ आप कोई रह नहीं रहा है, वो पोजीशन भरी नहीं है, बट वो अवेलेबल है टू बी ऑक्यूपाइड, उसमें चीजें अभी आ सकती हैं, लोग आ सकते हैं, रहना, लोग रहना स्टार्ट सकते हैं। जैसा हमने यहाँ पे देखा, this room is vacant, you can stay here, the position of manager is vacant, we are looking for a suitable candidate. तो ये था डिफरेंस empty और vacant का। आपको इस डिस्कशन के बाद अगर कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट रहता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में लिखिए। I will be very happy to help you there. I hope it helps. Take care.